दोस्तों अगर आपका फ़ोन भी बहुत ज़्यादा hang kar rha hai, कोई भी application सही से काम नहीं कर रहा है, आप अपने फ़ोन में कोई भी application डाउनलोड करते हैं तो फ़ोन बहुत ज़्यादा फंसने लगता है, बहुत ज़्यादा चिपकने लगता है, तो इस video में मैं आपको आपके फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे Hidden Settings के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करने के बाद आप अपने फ़ोन को बिल्कुल नया जैसा बना सकते हैं। जैसा आपका फ़ोन नया में चल रहा था ना, वैसा आपका फ़ोन चलने लगेगा, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे Hidden Settings होते हैं जो कि हमें खुद से ऑन करना पड़ता है और उसे ऑन करने के बाद आपका जो फोन है लाइफ में कहीं भी hang नहीं करेगा। क्योंकि ये जो हैंगिंग प्रॉब्लम है ना, 90% लोग अपने साथ फेस कर रहे हैं कि भाई जो मेरा फोन है ना बहुत ज्यादा hang kar rha hai, और किसी किसी का hang नहीं कर रहा है तो बहुत slow kaam kar rha hai, कोई भी application सही से ओपन नहीं होता है। तो वो सारे प्रॉब्लम का मैं आज आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूं। तो उसके लिए आपको अपने फोन के अंदर कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे यूज करना है, तो video को जरा से भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए मैं टाइम वेस्ट करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं कि किस तरीके से आप अपने फोन के हैंगिंग प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फोन के सेटिंग्स को ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद सबसे ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है अबाउट फोन। डायरेक्टली आपको अबाउट फोन के अंदर जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है M I U I version, या फिर आपके फोन में बिल्ड नंबर से भी हो सकता है। अगर आपका फोन एम आई का है, पोको का है, तो आपके फोन में M I U I version होगा। अगर किसी और कंपनी का होगा तो यहाँ पर आपको बिल्ड नंबर देखने को मिलेगा। तो डायरेक्टली आपको करना क्या है, इस पर आपको सात बार टैप करना है। सात बार टैप करने के बाद आपके फोन में एक नया Hidden Settings आ जाएगा जिसका नाम होता है Developer Option. ये हमारे फोन में पहले से नहीं होता है, बाय डिफॉल्ट आपको ये सेटिंग देखने को नहीं मिलेगा अगर आप नया फोन लेते हैं तो। इसके अंदर आपको अबाउट फोन के अंदर जाना होगा और बिल्ड नंबर पर सात बार टैप करना होगा, तभी आपके फोन में ये नया Hidden Settings आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये सेटिंग देखने को मिलेगा कहाँ, तो डायरेक्टली आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद आपको अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर वो सेटिंग्स देखने को मिल जाएगा जिसका नाम होता है Developer Option. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे फोन के अंदर हिडन होता है। डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन इसमें कुछ ऐसे भी Hidden Settings होते हैं जो कि आपके फोन के कई प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है। जैसे में आपका फोन अगर hang kar rha hai तो वो भी आप अपने फोन में सही कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या होता है कि हमारे फोन में ऑन रहता है। इससे क्या होता है कि अगर आपके फोन में कोई भी अपडेट आता है तो आपका जो फोन है ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है। आपको ये भी पता नहीं चलेगा कि हमारे फोन में कब अपडेट आया, कब अपडेट हो गया, ये आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमारे फोन में जो नए नए अपडेट आते हैं ना, उसके अंदर आपको कुछ जंक फाइल आ जाते हैं, वायरस आ जाते हैं और आपका फोन बहुत ज्यादा हैंग करने लगता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली आपको इसे यहाँ से बंद कर देना है। बंद करने के बाद आपके फोन में कोई भी अपडेट आएगा, नया अपडेट आएगा, तो सबसे पहले आपके फोन में एक नोटिफिकेशन आएगा कि भाई आपके फोन में अपडेट आया है, ये वाला वर्जन है, ये नया नया सेटिंग्स है। अगर आपके फोन के लिए वो सुटेबल होगा तो आप अपने फोन में उसे अपडेट कर लीजिएगा, अगर सुटेबल नहीं होगा तो आप उसे वैसे ही छोड़ दीजिएगा, ठीक है। इससे आपके जो फोन का हैंगिंग प्रॉब्लम है कहीं भी फेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको इस सेटिंग्स को अपने फोन में जरूर कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब सेकेंड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको Developer Option के अंदर ही रहना है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है लॉगर बफर साइज। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पर आप टैप कीजिएगा तो यहाँ पर आपको कुछ केबी मिलते हैं और कुछ एमबी मिलते हैं, लेकिन जो आपके फोन में होता है वो यहाँ पर आपके फोन में चार एमबी या फिर आठ एमबी रहता है। इससे क्या होता है कि जो आपके फोन में लॉगर बफर साइज होता है वो बहुत ज्यादा बड़ा होता है और आपके फोन में जंक फाइल आ जाते हैं, वायरस आ जाते हैं। इससे आपका जो फोन है बहुत ज्यादा हैंग करने लगता है और बहुत स्लो काम करने लगता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, कहीं भी आपको अपने फोन के अंदर एमबी नहीं रखना है, लॉगर बफर साइज को यहाँ पर एमबी में नहीं रखना है, यहाँ पर आपको 256 के पर सेट करना है, ठीक है। इसके बाद जो आपकी लॉगर बफर साइज है फोन का वो छोटा हो जाएगा और आपके फोन में ना कभी जंक फाइल आएगा और ना ही कभी वायरस होगा। इससे आपका फोन जो है कहीं भी हैंग नहीं करेगा। तो इस सेटिंग्स को आप अपने फोन में जरूर से जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे थर्ड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, थोड़ा ऑन जाइएगा तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। पहला मिलता है विंडो एनिमेशन स्केल, दूसरा मिलता है ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल और तीसरा मिलता है एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पर आप टैप करते हैं तो ये क्या होता है कि आपके फोन पर वन एक्स पर सेट होता है, लेकिन यहाँ पर आपको वन एक्स नहीं करना है, ठीक है। किसी किसी के फोन में तो वन पॉइंट फाइव एक्स पे भी होता है। तो यहाँ पर वो करना क्या है, एनिमेशन स्केल को पॉइंट फाइव एक्स पर करना है, ठीक है। ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल को भी यहाँ से पॉइंट फाइव पर स्केल करना है, एनिमेटेड ड्यूरेशन स्केल को भी यहाँ पर पॉइंट फाइव एक्स पर करना है। इससे क्या होगा कि अगर आपका फोन बहुत स्लो काम कर रहा है, बहुत ज्यादा हैंग कर रहा है, तो आपका जो फोन है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं, अगर आपका फोन हैंग करता होगा तो इस सेटिंग्स को करने के बाद आपका जो फोन है तुरंत ठीक हो जाएगा। अगर आपका फोन बहुत ज्यादा हैंग कर रहा है, स्लो काम कर रहा है, कोई भी एप्लीकेशन सही से काम नहीं कर रहा है, तो सिर्फ आपको अपने फोन के अंदर इस सेटिंग्स, जो तीनों सेटिंग्स है, उस पर आपको पॉइंट फाइव एक्स को सेट कर देना है। क्योंकि हमारे फोन में जितने भी एनिमेशन होते हैं वो हमारे फोन को स्लो कर देते हैं। आप जो भी अपने फोन में एप्लीकेशन यूज करते हैं, किसी भी सेटिंग्स के अंदर जाते हैं, तो हर किसी के अंदर आपको एनिमेशन देखने को जरूर मिलेगा। और हमारे फोन में जितना ज्यादा एनिमेशन होता है उतना हमारा phone slow काम करता है और बहुत जल्दी हैंग करने लगता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, पॉइंट फाइव एक्स पर सेट करना है तीनों को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे फोर्थ सेटिंग्स के बारे में।
जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है। अगर आपके फोन में रैम कम है और आप अपने फोन में कोई भी एप्लीकेशन नहीं रख पा रहे हैं, बहुत ज्यादा phone hang कर रहा है, क्योंकि हमारे फोन में अगर रैम कम होता है तो हमारा फोन बहुत slow काम करता है और बहुत जल्दी हैंग करने लगता है, क्योंकि हम अपने फोन में बहुत सारे एप्लीकेशन रखते हैं और हमारे फोन का जो रैम है वो सारा कंज्यूम कर लेता है और हमारा फोन बहुत ज्यादा हैंग करने लगता है। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ एक सेटिंग बताऊंगा, उसके बाद आपके फोन में वर्चुअल रैम इंक्रीज हो जाएगा अगर आपके फोन में रैम कम है तो। तो यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है four four x M S से ए। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे फोन के अंदर बंद होता है, लेकिन ये हमारे फोन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है अगर हमारे फोन में रैम कम होता है तो। इस सेटिंग्स को ऑन करने के बाद आपके फोन में वर्चुअल रैम इंक्रीज हो जाएगा और आप अपने फोन में कोई भी एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, कोई भी गेम खेल सकते हैं। आपका फोन कभी भी ना slow काम करेगा और ना ही कभी हैंग करेगा। तो डायरेक्टली आपको करना क्या है, इस सेटिंग्स को आपको यहाँ से ऑन कर देना है। ये आपको Developer Option के अंदर ये सेटिंग्स देखने को मिलेगा। ये हमारे फोन के अंदर Hidden Settings होता है जो कि हमें जरूरत में ये काम पड़ता है अगर आपके फोन में रैम कम है तो। तो इस सेटिंग्स को आप अपने फोन में जरूर अप्लाई कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये चार सेटिंग्स से आप अपने फोन के हैंगिंग प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। अगर आपका फोन बहुत ज्यादा हैंग कर रहा है, slow काम कर रहा है, तो ये चारों सेटिंग्स आप अपने फोन में एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। उसके बाद जो आपका फोन है बिल्कुल मक्खन जैसा चलेगा, जैसे नया में फोन चलता था ना वैसे आपका फोन चलने लगेगा। तो ये चारों सेटिंग्स आप अपने फोन में जरूर से जरूर अप्लाई कर लीजिएगा। तो I hope कि आपके लिए video बहुत ज्यादा यूजफुल साबित हो। तो वीडियो को लाइक कर दे, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।